लार दुनिया की सबसे अच्छी औषधि है। इसमें औषधीय गुण बहुत ज़्यादा होते हैं। किसी भी चोट लगने पर चोट ठीक की जा सकती है। लार पैदा होने में 1 लाख ग्रंथियां काम करती हैं। जब शरीर में कफ बहुत बढ़ा हुआ होता है तो वही एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें आप लार को थूक सकते हैं, अन्यथा लार को कभी भी थूकना नहीं चाहिए। सुबह की लार बहुत क्षारीय होती है, इसका पीएच 8.4 के आसपास होता है। अगर आपकी लार इतनी फ़ायदेमंद है तो इसको नष्ट नहीं करना चाहिए, इसको ख़राब नहीं करना चाहिए। इसलिए जर्दा, पान, सुपारी, तंबाकू इस जैसी चीज़ें आपको नहीं खानी चाहिए या इनसे बचना चाहिए। पान अगर खाना है तो बिना कत्था, बिना सुपारी और बिना तंबाकू का खाना चाहिए, जिससे कि आपकी लार को थूकना ना पड़े। कत्था और जर्दा कैंसर करता है, इसलिए भी लार के साथ ये अंदर नहीं ले जाना चाहिए। गहरे रंग की वनस्पतियां कैंसर, मधुमेह, अस्थमा जैसी बीमारियों से बचाती हैं, इसलिए पान कफ और पित्त दोनों का नाश करता है। चूना वातनाशक होता है। जिस वनस्पति का रंग जितना ज़्यादा गहरा होगा वो उतनी ही बड़ी औषधि के रूप में काम करती है। देशी पान जो गहरे रंग का या गहरे हरे रंग का होता है, उसमें गेहूं के दाने के बराबर चूना मिलाएं, सौंफ डालें, अजवाइन डालें, लौंग, बड़ी इलायची, गुलाब के फूल का रस या गुलकंद डालें और उसको मिलाकर खाएं। ऐसा पान जब आप खाएंगे तो इस पान को आपको थूकना नहीं पड़ेगा, उसको आप अंदर निगल सकते हैं लार के साथ, और वो लार आपके शरीर के अंदर जाएगी और वो लार आपको लाभ पहुंचाने वाली है। जब भी हम इस लार अपनी थूकते हैं तो उससे हमारे शरीर को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। ब्रह्म मुहूर्त की लार अथवा सुबह उठते ही मुंह में जो लार बनती है वो बाकी समय की लार से सबसे ज़्यादा फायदेमंद होती है, इसलिए सुबह उठते ही ये लार अंदर जानी चाहिए। लार के फ़ायदे कौन कौन से हो सकते हैं? शरीर में अगर कोई घाव है जो किसी दवा से ठीक नहीं हो रहा तो उस पर सुबह उठते ही अपनी बासी मुंह की लार लगानी चाहिए। 15 से 20 दिनों में घाव भरने लग जाएगा और 3 महीने के अंदर घाव पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। गैंग्रीन जैसी बीमारी 2 साल में ठीक हो जाएगी। जानवर अपने सभी घाव चाट चाट कर ठीक कर लेते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कुत्ते, बिल्ली या शेर कहीं पर भी कोई चोट, खुजली या कुछ भी समस्या होती है तो उस घाव को जीभ से चाट कर ठीक कर लेते हैं। उन्हें कहीं कोई औषधि देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लार में वही 18 पोषक तत्व होते हैं जो मिट्टी में पाए जाते हैं। शरीर पर किसी भी प्रकार के दाग धब्बे हों, सुबह की लार लगाते रहिए। 1 साल के अंदर सभी तरह के दाग धब्बे ठीक हो जाएंगे। एक्जिमा और सोराइसिस जैसी बीमारियों को भी सुबह की लार से ठीक किया जा सकता है। 1 साल के अंदर आपको परिणाम देखने को मिल जाएंगे। सुबह की लार आंखों में लगाने से आंखों की रोशनी बढ़ाई जा सकती है और आंखों के चश्मे उतारे जा सकते हैं। जो बच्चे ऐसे हैं जिनका अभी अभी चश्मा लगा है या जिनकी नज़र अभी अभी कम हुई है, उनको आप आंखों में लार लगाना शुरू कर दीजिए। आप देखेंगे कि 1 साल के अंदर उनकी आंखों की रोशनी नॉर्मल हो जाएगी, बिना चश्मे के वो चीज़ें पढ़ पाएंगे, देख पाएंगे। आंखें लाल होने की बीमारी सुबह की लार लगाने से 24 घंटे के अंदर ठीक हो जाती है।
आंखें टेढ़ी हों या आंखों में भेंगापन हो, इन सभी बीमारियों में सुबह की लार लगाएंगे तो ये सभी बीमारियों को ठीक कर देगी। आंखों के नीचे काले धब्बों के लिए रोज़ सुबह की लार लगाएं। सुबह उठने के 48 मिनट के बाद मुंह की लार की क्षारीयता कम हो जाती है, इसलिए जैसे ही आप बिस्तर से उठें सबसे पहला काम लार लगाने का करें। तो इस तरह से आप लार लगाकर अपनी शरीर में होने वाले इस तरह के चर्म रोगों को ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा लार का एक और फ़ायदा है, रात भर जब आप सोते हैं और सोकर जब आप बिस्तर से उठते हैं तो आपके पेट में एसिड होता है, क्योंकि रात भर एसिड बनने की प्रक्रिया हुई है और अभी वो पेट में जमा है। इस पेट के एसिड को आपको न्यूट्रल करना होगा, अगर नहीं करेंगे तो एसिडिटी की समस्या बन सकती है। इसको न्यूट्रल करने के लिए क्या करना है, आपके मुंह में रात भर क्षार बना है, यानी जीभ में जो लार बनी है वो क्षारीय है, पेट में बना है वो एसिड है, और सुबह की लार जब पेट में जाएगी तो एसिड और बेस मिलेंगे तो न्यूट्रल हो जाएगा। इसके लिए आपको सुबह उठते ही बिना मुंह धोए सिप सिप करके पानी पीना है, घूट घूट करके पानी पीना है, उसको मुंह में घुमाएं, कुल्ला करें और फिर पेट के अंदर ले जाएं। वो क्षार आपके एसिड से मिलेगा तो दोनों मिलकर न्यूट्रल होंगे, जिससे आपको जीवन में कभी भी गैस, एसिडिटी और अल्सर की समस्या नहीं हो पाएगी। ये लार इतने काम की है तो इसको ख़राब ना करें। इस लार को ख़राब करने वाली एक चीज़ हमारे बाथरूम में, हमारे टॉयलेट में मौजूद है, जो है टूथब्रश। जी हाँ, टूथब्रश और टूथपेस्ट, जितने भी टूथपेस्ट हैं वो सभी एंटी अल्कलाइन हैं। इनमें एक केमिकल होता है जिसे सोडियम लॉरल सल्फेट बोलते हैं, जो लार की ग्रंथियों को पूरी तरह से सुखा देता है। इसलिए आप पेस्ट जो लगाते हैं वो पेस्ट नहीं करना चाहिए। उसके अलावा आप चाहें तो मंजन ले सकते हैं। काला दंत मंजन गौशालाओं द्वारा बनाया गया बाज़ार में उपलब्ध है। आप चाहें तो ये काला दंत मंजन हमारी वेबसाइट से भी खरीद सकते हैं। ये गाय के गोबर के उपलों को जलाकर तैयार किया गया काला दंत मंजन है, जिसमें अनेकों प्रकार की औषधीय जड़ी बूटियां और सेंधा नमक इसमें मिलाया गया है। दांतों के लिए ज़रूरी वो सभी चीज़ें इसमें मौजूद हैं जो आपके पायरिया रोग को ठीक करती हैं, मुंह की बदबू को ख़त्म करती हैं, दांतों की सड़न को ख़त्म करती हैं, मसूड़ों की सड़न को ख़त्म करती हैं। ये मंजन आपको लेना है, उंगली से धीमे धीमे मसाज करनी है दांतों पर, ऊपर मसूड़ों पर, नीचे मसूड़ों पर। आप देखेंगे धीमे धीमे आपके दांत चमकदार और मजबूत होना शुरू हो जाएंगे। इसका छोटा पैक भी उपलब्ध है, 20 ग्राम से लेकर 100 ग्राम तक किसी भी पैकिंग में आप ले सकते हैं। फर्स्ट टाइम आप ट्राई कर रहे हैं तो इसका 20 ग्राम का पैक लीजिए, आपको अच्छा लगता है तो आप इससे बड़ा पैक भी मंगवा सकते हैं। पैक मंगवाने के लिए, ऑर्डर करने के लिए वेबसाइट डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, वहां से जाकर आप ये दंत मंजन ऑर्डर कर सकते हैं। नहीं तो आप अपने आसपास की गौशालाओं से भी इस तरह का मंजन ले सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो बिना मंजन के भी अपने दांतों को साफ़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको 2 चुटकी सेंधा नमक लेना है, उस पर 1 या 2 बूंद आपको सरसों का तेल डालना है और उससे आपको धीरे धीरे मसूड़ों की और दांतों की मसाज करनी है। ये भी दांतों के लिए काफ़ी अच्छा दंत मंजन की तरह काम करता है।
इसके अलावा एक और दंतमंजन है जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप 1, 2, 3 के अनुपात में त्रिफला ले लीजिए। वो त्रिफला आपने हथेली पर लेना है और उससे उंगली के द्वारा दांतों को साफ करना है। तो इस तरह से बाज़ार में अनेकों तरह के मंजन मौजूद हैं या घर पे आप बनाकर भी दांतों की सफाई या दांतों को साफ़ कर सकते हैं। इसके अलावा एक सबसे अच्छी नेचुरल चीज़ है जो आपको इस्तेमाल करनी चाहिए, अगर आसानी से उपलब्ध हो जाती है तो इसको ज़रूर इस्तेमाल करें। वो चीज़ है नीम की दातून। नीम की दातून चबाते समय जो उसमें लार बनती है वो लार आप पेट के अंदर ले जाएं। इससे आपको दांत साफ होने के साथ साथ एक फ़ायदा और होगा कि आपको भविष्य में होने वाले बुखार, सर्दी ज़ुकाम या इस जैसी बीमारियों से आपके शरीर की रक्षा होगी, क्योंकि इसमें एंटीपायरेटिक, एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो आपके शरीर को बीमारी से बचाते हैं। तो इसलिए पेस्ट छोड़कर ये सारी चीज़ें जो हमारे पास, हमारे आसपास, हमारे नेचर में मौजूद हैं, उनका इस्तेमाल कीजिए। लार को बचाइए, लार बहुत कीमती है। लार के बारे में एक और बहुत रोचक जानकारी आपको देना चाहूँगा। अभी जो लार हम थूक देते हैं या पान पुड़िया खाकर इसको ख़राब करते हैं, वही लार अमेरिका में पाउच में पैक होकर बिकती है। 5 ml, 10 ml के पाउच मिलते हैं और वो 5,000, 10,000 या इससे ज़्यादा भी उसकी कीमत हो सकती है। आखिर ये पाउच किस काम आते हैं, आपके दिमाग में क्वेश्चन ज़रूर आएगा। तो जो लोग कैंसर के पेशेंट होते हैं, जिनको गले का कैंसर होता है या कोई और कैंसर जिसकी वजह से गले की में लार ग्रंथियां सूख जाती हैं, लार बनना बंद हो जाती है, तो जब वो कुछ खाते हैं तो उनके गले से वो चीज़ नीचे नहीं जा पाती। ऐसे में उनको बाहर से आर्टिफिशियल लार लेनी पड़ती है जिसके द्वारा वो भोजन आसानी से या सरलता से पेट में पहुंचाया जा सके। तो इसलिए आप अपनी लार को ख़राब ना करें, वो बहुत कीमती है, उसको संभाल कर रखें। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।